हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर 14 गुणन खंडन प्रश्नावली 14.3 से क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन देखिए, निम्नलिखित विभाजन कीजिए। फर्स्ट पार्ट देखिए दिया गया अट्ठाईस एक्स की चार भाग छप्पन एक्स। तो अट्ठाईस एक्स की चार को हमें भाग देना है छप्पन एक्स से। तो देखिए कैसे लिखेंगे इसे, अट्ठाईस एक्स की चार, ये ऐसे ही लिखा। अब देखिए इसे किससे भाग देना है, छप्पन एक्स से, तो छप्पन एक्स बटे में आ जाएगा, तो बटे में छप्पन एक्स। अब देखिए अट्ठाईस को हम ऐसे ही लिखेंगे अट्ठाईस। अब x की चार का मतलब क्या है कि x चार बार गुणा हो रहा है, तो x गुणा x गुणा x गुणा x। अब बटे में देखिए क्या है, छप्पन एक्स। अब देखिए छप्पन जो है अट्ठाईस से कितने पे कट जाता है, अट्ठाईस दूनी छप्पन, दो पे कटता है। मैं छप्पन को कैसे लिख सकती हूँ, अट्ठाईस गुणा दो फिर गुणा एक्स। तो अब देखिए अट्ठाईस से अट्ठाईस कट गया और इस x से ये x cut गया, तो देखिए क्या आया, x गुणा x गुणा x, यानी x की तीन और बटे में क्या आया दो। तो आंसर है x की तीन बटे दो। सेकंड पार्ट देखिए दिया गया माइनस छत्तीस वाई की तीन भाग नौ वाई स्क्वायर। तो देखिए इसे कैसे लिखेंगे, माइनस छत्तीस वाई की तीन हमने ऐसे लिखा, फिर देखिए क्या है भाग नौ वाई स्क्वायर, नौ वाई स्क्वायर से भाग दे रहे हैं तो बटे में आ जाएगा नौ वाई स्क्वायर। अब देखिए माइनस छत्तीस है, माइनस को मैं माइनस एक लिख सकती हूँ, ठीक है। अब देखिए छत्तीस जो है नौ से कितने पे भाग हो जाता है, नौ चौके छत्तीस, चार पे कट जाता है, तो मैं छत्तीस को लिख सकती हूँ नौ गुणा चार, नौ चौके छत्तीस, ठीक है, गुणा। अब देखिए y की तीन का मतलब है कि y तीन बार गुणा हो रहा है, तो y गुणा y गुणा y, फिर बटे में क्या है नौ वाई स्क्वायर, तो नौ ऐसे ही लिखा। अब वाई स्क्वायर का मतलब है कि y दो बार गुणा हो रहा है, तो नौ गुणा y गुणा y। अब देखिए नौ से नौ कट गया, इस y से ये y cut गया और इस y से ये y cut गया। तो अब देखिए माइनस एक को चार से गुणा करेंगे तो क्या आएगा माइनस चार, और माइनस चार को y से गुणा करेंगे तो क्या आएगा माइनस चार वाई। तो आंसर आया माइनस चार वाई। थर्ड पार्ट देखिए दिया गया छियासठ पी क्यू स्क्वायर आर की तीन भाग ग्यारह क्यू आर स्क्वायर। तो देखिए इसे कैसे लिखेंगे, छियासठ पी क्यू स्क्वायर आर की तीन, ये ऐसे ही लिखा। अब देखिए किससे भाग देना है, ग्यारह क्यू आर स्क्वायर, तो बटे में आ जाएगा ग्यारह क्यू आर स्क्वायर। अब देखिए छियासठ जो है ग्यारह से कितने पे कट जाता है, ग्यारह छिके छियासठ, तो मैं इसे छियासठ को लिख सकती हूँ ग्यारह गुणा छः फिर गुणा पी। अब क्यू स्क्वायर का मतलब है कि क्यू दो बार गुणा हो रहा है तो गुणा क्यू गुणा क्यू। आर की तीन का मतलब है कि आर तीन बार गुणा हो रहा है तो गुणा आर गुणा आर गुणा आर. बटे में क्या है ग्यारह क्यू आर स्क्वायर, तो ग्यारह ऐसे ही लिखा गुणा क्यू। अब आर स्क्वायर का मतलब है कि आर दो बार गुणा हो रहा है तो गुणा आर गुणा आर.
अब देखिए ग्यारह से ग्यारह कट गया, इस क्यू से ये क्यू कट गया और इस आर से ये आर कट गया, फिर इस आर से ये आर कट गया। तो देखिए क्या बचा, छः गुणा पी गुणा क्यू गुणा आर, यानी छः पी क्यू आर, और बटे में कुछ भी नहीं बचा। तो आंसर क्या आया, छः P Q R. Fourth part देखिए दिया गया है चौंतीस एक्स की तीन वाई की तीन जेड की तीन भाग इक्यावन एक्स वाई स्क्वायर जेड की तीन। तो देखिए इसे कैसे लिखेंगे, पहले हम इसे लिख लेंगे चौंतीस एक्स की तीन वाई की तीन जेड की तीन और बटे में आ जाएगा इक्यावन एक्स वाई स्क्वायर जेड की तीन। अब देखिए चौंतीस और इक्यावन ये दोनों जो है सत्रह से कट जाते हैं, सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह तीय इक्यावन। तो चौंतीस को मैं लिख सकती हूँ सत्रह दूनी चौंतीस यानी दो गुणा सत्रह मैं ऐसे लिख सकती हूँ चौंतीस को। फिर क्या है एक्स की तीन, एक्स की तीन का मतलब है कि एक्स तीन बार गुणा हो रहा है तो एक्स गुणा एक्स गुणा एक्स, ठीक है। फिर है वाई की तीन, वाई की तीन का मतलब है कि वाई तीन बार गुणा हो रहा है तो वाई गुणा वाई गुणा वाई। फिर जेड की तीन, जेड की तीन का मतलब है कि जेड तीन बार गुणा हो रहा है तो गुणा जेड गुणा जेड गुणा जेड। अब देखिए बटे में क्या है इक्यावन एक्स वाई स्क्वायर जेड की तीन। अब देखिए इक्यावन सत्रह से कितने पे कट रहा है, सत्रह तीय इक्यावन, ठीक है। तो इस इक्यावन को मैं लिख सकती हूँ तीन गुणा सत्रह यानी सत्रह तीय इक्यावन, फिर गुणा एक्स। अब वाई स्क्वायर है, वाई स्क्वायर का मतलब कि वाई दो बार गुणा हो रहा है तो वाई गुणा वाई, जेड की तीन का मतलब जेड तीन बार गुणा हो रहा है तो जेड गुणा जेड गुणा जेड। तो देखिए सत्रह से सत्रह कट गया, एक्स से ये एक्स कट गया, इस वाई से ये वाई कट गया, फिर इस वाई से ये वाई कट गया, इस जेड से ये जेड कट गया, इस जेड से ये जेड कट गया और इस जेड से ये जेड कट गया। तो अब देखिए क्या बचा, दो गुणा एक्स गुणा एक्स गुणा वाई, तो दो, ठीक है, एक्स को एक्स से गुणा करेंगे क्या आएगा एक्स स्क्वायर और फिर वाई, तो क्या है दो एक्स स्क्वायर वाई और बटे में क्या है तीन, तो आंसर है दो एक्स स्क्वायर वाई बटे तीन। फिफ्थ पार्ट देखिए दिया गया है बारह ए की आठ बी की आठ भाग ब्रैकेट में माइनस छः ए की छः बी की चार। तो अब देखिए इसे कैसे लिखेंगे, पहले हम लिखेंगे बारह ए की आठ बी की आठ बटे में माइनस छः ए की छः बी की चार। अब देखिए बारह छः से दो पे कट जाता है, छः दूनी बारह, तो बारह को मैं लिख सकती हूँ छः गुणा दो, छः दूनी बारह। अब ए की आठ का मतलब है कि ए आठ बार गुणा हो रहा है तो ए को आठ बार लिख लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब बी की आठ का मतलब है कि बी आठ बार गुणा हो रहा है तो बी को आठ बार लिख लेंगे।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। अब बटे में क्या है? माइनस छः ए की छः बी की चार। माइनस को मैं लिखूँगी माइनस एक, माइनस को मैं माइनस एक लिख सकती हूँ, ठीक है। फिर गुणा छः, ए की छः का मतलब है कि ए छः बार गुणा हो रहा है, तो ए को मैं छः बार लिख लूँगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर बी की चार, बी की चार का मतलब है कि बी चार बार गुणा हो रहा है, तो बी को चार बार लिख लेंगे, बी गुणा बी गुणा बी गुणा बी। तो अब देखिए छः से छः कट गया, फिर देखिए इस ए से ये ए कट गया, इस ए से ये ए कट गया, इस ए से ये ए कट गया, फिर इस ए से ये ए, इस ए से ये कट गया, इस ए से ये ए कट गया। फिर देखिए इस बी से ये भी कट जाएगा, इस बी से ये भी कट जाएगा, फिर इस बी से ये भी कट गया, इस बी से ये भी कट गया। तो देखिए क्या बचा, दो, फिर ए गुणा ए, ए को ए से गुणा करेंगे क्या आएगा, ए स्क्वायर, फिर बी गुणा बी गुणा बी गुणा बी, यानी बी की चार। बी की चार का मतलब क्या है कि बी चार बार गुणा हो रहा है, तो मैं इसे लिख सकती हूँ बी की चार। अब देखिए बटे में क्या है, माइनस एक। देखिए माइनस जो हम नीचे नहीं लिख ले तो इसे ऊपर लिख लेंगे, तो क्या है माइनस दो ए स्क्वायर बी की चार। तो आंसर है माइनस दो ए स्क्वायर बी की चार। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.